नमस्कार, मैं PRADYUMN TIWARI आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। मित्रों, आज हम बात करेंगे कि सिंह लग्न के बारहों भाव में केतु का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी कुंडली के प्रथम भाव में यानी कि यहाँ पर यदि पाँच नंबर की गिनती लिखी हुई है तो आपकी सिंह लग्न है, और यदि आपकी सिंह लग्न है तो ये केतु का फल आपके लिए है। तो आइए जान लेते हैं कि आपकी कुंडली में केतु किस भाव में बैठेंगे तो क्या फल देंगे। मित्रों, केतु की कोई अपनी स्वतंत्र राशि नहीं है। गुरु की एक राशि को अपनी राशि मानते हैं केतु, गुरु की मीन राशि को अपनी राशि मानते हैं केतु। और केतु के विषय में एक बात जान लेना आवश्यक है कि केतु जिस भाव में बैठेंगे उस भाव का अधिपति बलवान होकर के केंद्र या त्रिकोण भावों में बैठा हो तो केतु अच्छा फल देंगे। जैसे केतु प्रथम भाव में बैठे हों और यहाँ का अधिपति सूर्य बलवान होकर के पहले भाव में, चौथे भाव में, सातवें भाव में, दसवें भाव में, पांचवें भाव में अथवा नौवें भाव में बैठे हों तो यहाँ पर केतु अच्छा फल देंगे। यानी कि केतु बारहों में से किसी भी भाव में बैठे हों उस भाव का अधिपति बलवान होकर के पहले, चौथे, सातवें, दसवें अथवा पांचवें या नौवें भाव में बैठा हो तो फिर केतु यहाँ पर अच्छा फल देंगे। अथवा केतु के ऊपर शुभ ग्रहों की दृष्टि हो यानी कि गुरु की दृष्टि हो अथवा शुभ चंद्रमा की दृष्टि हो, शुक्र की दृष्टि हो अथवा शुभ बुध की दृष्टि हो तो भी केतु अच्छा फल देंगे। परंतु यदि केतु जिस भाव में बैठे हैं उस भाव का अधिपति कमजोर होकर के छः आठ बारह में बैठा हो तो केतु खराब फल देंगे। अथवा जिस भाव में केतु बैठे हैं उस भाव का अधिपति कमजोर हो, नीच राशि में हो तो फिर केतु खराब फल देंगे। अथवा केतु के ऊपर शनि, मंगल, सूर्य आदि की दृष्टि हो, पापक ग्रहों की दृष्टि हो तो भी केतु खराब फल देंगे। मित्रों, केतु की उच्च की राशि है धनु और नीच की राशि है मिथुन, यानी कि ये धनु राशि में उच्च के हो जाते हैं और मिथुन राशि में ये नीच के हो जाते हैं। पाराशर ऋषि ने इनको वृश्चिक में उच्च का माना है और वृषभ में नीच का माना है, तो हम दोनों को ही मानेंगे। मित्रों, इन सब बातों का ध्यान रखते हुए आपको केतु का फल करना है। तो आइए जान लेते हैं कि सिंह लग्न के बारहों भाव में केतु किस भाव में बैठेंगे तो क्या फल देंगे। मित्रों, यदि सिंह लग्न के प्रथम भाव में ही केतु बैठे हों तो जातक सुंदर प्रभावशाली व्यक्तित्व वाला होगा। जातक बुद्धिमान, चतुर, चालाक होगा। जातक अंतर्मुखी होगा। जातक आध्यात्मिक स्वभाव का होगा। जातक को अपनी उम्र के अड़तीस वर्ष तक अपने कार्यक्षेत्र में स्थिरता नहीं मिलेगी। जातक के वैवाहिक जीवन में मतभेद होंगे। जातक मन से अशांत, भ्रमित, अस्थिर रहेगा। परंतु यदि कुंडली में सूर्य बलवान हो तो जातक अस्थिर तो होगा लेकिन ठीक निर्णय भी ले लेगा। जातक क्रोधी, चिड़चिड़े स्वभाव का होगा।
जातक स्वाभिमानी होगा। जातक सबको अपने अनुसार चलाने की कोशिश करेगा। जातक को संतान सुख देर से मिलेगा। जातक के वैवाहिक जीवन में मतभेद होंगे, लेकिन वैवाहिक जीवन ठीक चल जाएगा। जातक को भाग्य का साथ मिलेगा। जातक यात्राएं करने वाला होगा। जातक विदेश भी जा सकता है, परंतु यदि कुंडली में सूर्य कमजोर हो और केतु पर किसी पापक ग्रह की दृष्टि हो तो जातक को परेशानी होगी। जातक की पढ़ाई में रुकावटें आएंगी। जातक को संतान सुख में भी कमी होगी। जातक को भाग्य का साथ कम मिलेगा। आइए दूसरे भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि सिंह लग्न के दूसरे भाव में केतु बैठे हों तो जातक धन कमाने के लिए हमेशा प्रयत्नशील रहेगा और कमाएगा भी। जातक समाज में सम्मानित होगा। जातक बोलने में निपुण होगा। जातक की वाणी बहुत अच्छी होगी। जातक अपनी वाणी से अपने काम बना लेगा। जातक मुंह देखी बातें करने वाला होगा। जैसा माहौल देखेगा वैसी ही बातें करेगा। जातक को अचानक से धन लाभ होगा। जातक को शेयर, सट्टा आदि से लाभ हो सकता है। जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होंगी। जातक को कोई ना कोई रोग हमेशा बना ही रहेगा। जातक के कार्य क्षेत्र में उतार चढ़ाव बने रहेंगे, लेकिन जातक को लाभ भी होता रहेगा। जातक शत्रुहंता होगा। अपनी बुद्धि से, अपनी चालाकी से अपने शत्रुओं को हराएगा। जातक गुप्त विद्याओं में, तंत्र मंत्र, ज्योतिष आदि में गहरी रुचि रखने वाला होगा। परंतु यदि कुंडली में बुध कमजोर हो तो जातक को अचानक से धन लाभ तो होता रहेगा, लेकिन जातक के कार्यक्षेत्र में परेशानी होगी। जातक के कार्यक्षेत्र में बदलाव होते रहेंगे, मतभेद होंगे। जातक को अपने शत्रुओं से परेशानी होगी। जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं बनी रहेंगी। आइए तीसरे भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि सिंह लग्न के तीसरे भाव में केतु बैठे हों तो जातक बहुत मेहनती, साहसी होगा। जातक बुद्धिमान, चतुर, चालाक होगा। जातक कूटनीतिज्ञ होगा। जातक राजनीति में भी सफल हो सकता है अथवा राजनीति में, शासन प्रशासन में अच्छी पहुंच बनाएगा। जातक बहुत उत्साह से काम करेगा। जातक दृढ़ निश्चयी होगा, जो सोच लेगा वो करेगा ही। जातक अपनी मेहनत से, अपनी बुद्धि से अच्छा धन कमाएगा। जातक धन कमाने के लिए बहुत मेहनत करेगा और धन कमा भी लेगा। जातक को पार्टनरशिप के व्यापार में अच्छा लाभ होगा। जातक थोड़ा भ्रमित और अशांत रहेगा, लेकिन अपनी मेहनत से अच्छी सफलता प्राप्त करेगा। परंतु यदि कुंडली में शुक्र कमजोर हो तो जातक को धन कमाने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। जातक को अपनी मेहनत का पूरा फल नहीं मिलेगा। जातक के अपने भाई बहनों से मतभेद होंगे। आइए चौथे भाव में चलते हैं।
मित्रों, यदि सिंह लग्न के चौथे भाव में केतु बैठे हों तो जातक को भूमि, भवन, वाहन आदि का लाभ होगा। जातक मेहनती होगा और अपनी मेहनत से प्रॉपर्टी बनाएगा। जातक धार्मिक, आध्यात्मिक स्वभाव का होगा। जातक गुप्त विद्याओं में, तंत्र मंत्र, ज्योतिष आदि में रुचि रखने वाला होगा। जातक को अपने कार्य क्षेत्र में अच्छा लाभ होगा। जातक बहुत ऊंची पहुंच वाला होगा। समाज के बड़े लोगों से अपना संपर्क बनाएगा। जातक को अचानक से धन लाभ होगा। जातक को शेयर, सट्टा, लॉटरी आदि से लाभ हो सकता है। जातक यात्राएं करने वाला होगा और जातक को यात्राओं से भी लाभ होगा। जातक को अच्छा धन लाभ होता रहेगा। जातक अपनी बुद्धि से हमेशा अपने काम बना लेगा। परंतु यदि कुंडली में मंगल कमजोर हो तो जातक को भूमि, भवन, वाहन आदि के सुखों में कमी होगी। जातक को प्रॉपर्टी, वाहन आदि खरीदने में परेशानी होगी, अड़चने आएंगी। जातक की माता का स्वास्थ्य कमजोर रहेगा। जातक के घर में कलह, तनाव का वातावरण बना रहेगा। आइए पांचवें भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि सिंह लग्न के पांचवें भाव में केतु बैठे हों तो जातक बहुत बुद्धिमान, तर्कशील होगा। जातक निडर, मेहनती, साहसी होगा। जातक जुगाड़ू प्रवृत्ति का होगा और जुगाड़ लगा करके अपने काम बना लेगा। जातक अपनी बुद्धि विद्या से हमेशा धन कमाता रहेगा। जातक विद्वान ज्ञानी होगा। जातक धार्मिक होगा। जातक को अचानक से धन लाभ होगा। जातक को शेयर, सट्टा, लॉटरी आदि से खूब लाभ होगा। जीवन काल में होने वाली घटनाओं का जातक को पहले ही आभास हो जाएगा। जातक दूरदर्शी, दूरदृष्टा होगा। जातक कई विषयों का जानकार होगा। जातक आध्यात्मिक, दार्शनिक स्वभाव का होगा। जातक समाज में सम्मानित होगा, पूज्य होगा। जातक प्रभावशाली व्यक्तित्व वाला होगा। जातक को धन की कमी कभी नहीं होगी। जातक की आय के कई स्रोत बनेंगे। जातक को कई रास्तों से धन लाभ होगा। आइए छठे भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि सिंह लग्न के छठे भाव में केतु बैठे हों तो जातक के शत्रु बहुत होंगे, लेकिन जातक शत्रुहंता होगा। जातक अपनी बुद्धि से अपने शत्रुओं को हराएगा। जातक अपने शत्रुओं को भी अपना मित्र बना लेगा और उनसे भी लाभ ले लेगा। जातक धैर्यवान, दूरदृष्टा होगा। जातक कोर्ट कचहरी आदि के चक्कर में पड़ेगा, लेकिन जीत जाएगा। जातक को पेट से संबंधित रोग होंगे। जातक का धन बहुत खर्च होगा। जातक को अपने कार्य क्षेत्र में अच्छा लाभ होगा। जातक अपनी बुद्धि से, अपनी चालाकी से धन कमाता रहेगा और धन संग्रह भी करेगा, परंतु यदि कुंडली में शनि कमज़ोर हो तो जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं बनी रहेंगी। जातक रोगों से परेशान रहेगा। जातक अपने शत्रुओं से परेशान रहेगा। जातक को अपने कार्यक्षेत्र में भी परेशानी होगी। कार्यक्षेत्र में बदलाव होते रहेंगे। कार्यक्षेत्र में अपने वरिष्ठ अधिकारियों से मतभेद होंगे। जातक को कोर्ट कचहरी, पुलिस प्रशासन आदि से बहुत दूर रहना चाहिए, नहीं तो नुकसान होगा। जातक का धन व्यर्थ में खर्च होगा। जातक धन संग्रह नहीं कर पाएगा। आइए सातवें भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि सिंह लग्न के सातवें भाव में केतु बैठे हों तो जातक के विवाह में परेशानी होगी। जातक का विवाह देर से होगा। जातक के वैवाहिक जीवन में मतभेद होंगे। जातक को पैसे के लेन देन में सतर्क रहना चाहिए। यदि जातक किसी को पैसा देगा तो पैसे वापस लेने में बड़ी परेशानी होगी। जातक को व्यापार आदि में परेशानी होगी। पार्टनरशिप के व्यापार में नुकसान होगा। पार्टनरशिप के व्यापार में हो सकता है कि पार्टनर से ही मतभेद होते रहें। जातक का मन अशांत रहेगा। जातक भ्रमित, कंफ्यूज रहेगा। जातक के अपने भाई बहनों से भी मतभेद होंगे। परंतु यदि कुंडली में शनि बलवान हो तो जातक को व्यापार में अच्छा लाभ होगा। जातक समाज में सम्मानित होगा। जातक को अपने भाई बहनों का सहयोग मिलेगा और जातक के भाई बहनों को जातक से लाभ होगा। जातक अपनी बुद्धि से खूब धन कमाएगा। जातक प्रभावशाली व्यक्तित्व वाला होगा। जातक मेहनती होगा और जातक का वैवाहिक जीवन भी ठीक चलेगा। आइए आठवें भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि सिंह लग्न के आठवें भाव में केतु बैठे हों तो जातक बहुत बुद्धिमान होगा। जातक बोलने में निपुण होगा। जातक गुप्त विद्याओं का, तंत्र मंत्र ज्योतिष आदि का जानकार हो सकता है। जातक को अचानक से धन लाभ होगा। जातक को शेयर, सट्टा, लॉटरी आदि से लाभ हो सकता है। जीवन में होने वाली घटनाओं का जातक को पहले ही आभास हो जाएगा। जातक दूरदर्शी होगा, दूरदृष्टा होगा। जातक यात्राएं करने वाला होगा। जातक विदेश भी जा सकता है। जातक आध्यात्मिक स्वभाव का होगा। जातक को अपनी पैतृक संपत्ति का लाभ होगा। जातक अपनी मेहनत से भी धन कमाएगा। जातक धन संग्रह भी करेगा। जातक को अपने कुटुंब परिवार का भी सुख सहयोग मिलेगा। जातक को भूमि, भवन, वाहन आदि का सुख मिलेगा। जातक मोक्ष मुक्ति की राह पर अग्रसर होगा। जातक दीर्घायु होगा, लेकिन जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं बनी रहेंगी। जातक को पेट से संबंधित रोग बने रहेंगे।
आइए नवम भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि सिंह लग्न के नवम भाव में केतु बैठे हों तो जातक के जीवन के 38 साल तक अस्थिरता बनी रहेगी। जातक को धन कमाने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। जातक धन कमाने के लिए यात्राएं भी करेगा। जातक को भाग्य का साथ कम मिलेगा। जातक धर्म में कम रुचि रखेगा। जातक को अपने पिता से मिलने वाले सुखों में भी कमी होगी, परंतु यदि कुंडली में मंगल बलवान हो तो जातक बहुत मेहनती होगा। जातक को भाग्य का साथ मिलेगा। जातक प्रभावशाली व्यक्तित्व वाला होगा। जातक समाज में सम्मानित होगा। जातक को संतान सुख देर से मिलेगा। जातक यात्राएं करेगा और जातक को यात्राओं से लाभ भी होगा। जातक अपनी मेहनत से अच्छी सफलता प्राप्त करेगा। जातक को अपने पिता से सहयोग मिलेगा। आइए दसम भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि सिंह लग्न के दसवें भाव में केतु बैठे हों तो जातक के कार्यक्षेत्र में परेशानी होगी। जातक के कार्यक्षेत्र में मतभेद होंगे। जातक स्वतंत्र विचारों वाला होगा। जातक सिद्धांतवादी होगा। जातक स्वाभिमानी होगा। जातक समाज में सम्मानित होगा। जातक मेहनती होगा और अपनी मेहनत से अच्छा लाभ कमाएगा। जातक को भूमि, भवन, वाहन, प्रॉपर्टी आदि का सुख मिलेगा। जातक अच्छा धन कमाएगा और धन संग्रह भी करेगा, परंतु जातक के घर में कलह, तनाव का वातावरण बना रहेगा। जातक की माता का स्वास्थ्य कमजोर रहेगा। जातक के कार्यक्षेत्र में उतार चढ़ाव बने रहेंगे। यदि कुंडली में शुक्र कमजोर हो तो जातक के अपने पिता से मतभेद होंगे। जातक को अपने काम का श्रेय नहीं मिलेगा। जातक को अपने काम का क्रेडिट नहीं मिलेगा। जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी होंगी। जातक के कार्य क्षेत्र में बदलाव होते रहेंगे। जातक को ट्रांसफ़र, प्रमोशन आदि में परेशानी होगी। जातक के अपने वरिष्ठ अधिकारियों से मतभेद होंगे। आइए ग्यारहवें भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि सिंह लग्न के ग्यारहवें भाव में केतु बैठे हों तो जातक को धन लाभ में परेशानी होगी, लेकिन जातक धनवान होगा। जातक को अपने कार्यक्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी। जातक बहुत संतोषी होगा, जो कुछ है उसी में खुश रहेगा। जातक को अपने पूर्वजों के धन से अथवा पूर्वजों के नाम से लाभ होगा, यानी कि जातक को अपने दादा परदादा के पिता के नाम से अथवा उनकी संपत्ति से लाभ होगा। जातक को अपने भाई बहनों का सहयोग मिलेगा। जातक मेहनती होगा और अपनी मेहनत से, अपनी बुद्धि से धन कमा लेगा, परंतु यदि कुंडली में बुध कमज़ोर हों तो जातक के अपने भाई बहनों से मतभेद होंगे। जातक को धन लाभ में परेशानी होगी। बहुत मेहनत करने पर भी अच्छा लाभ नहीं हो पाएगा। जातक के पास में पैसे आते आते रुक जाएंगे, नहीं आ पाएंगे। जातक के वैवाहिक जीवन में मतभेद होंगे। जातक की पढ़ाई में रुकावटें आएंगी। जातक को संतान सुख में भी कमी होगी। जातक को संतान उत्पत्ति में परेशानी होगी। यदि स्त्री की कुंडली है तो कोई एक गर्भ खराब भी हो सकता है, गर्भपात आदि की समस्या हो सकती है। आइए बारहवें भाव में चलते हैं। मित्रों, यदि सिंह लग्न के बारहवें भाव में केतु बैठे हों तो जातक का धन बहुत खर्च होगा। जातक धन कमाने के लिए अपने घर से दूर चला जाएगा। जातक विदेश भी जा सकता है। जातक को भूमि, भवन, वाहन आदि का सुख मिलेगा। जातक को अचानक से धन लाभ होगा। जातक को शेयर सट्टा आदि से लाभ हो सकता है अथवा किसी व्यक्ति से उसको अचानक से धन लाभ हो सकता है। जातक समाज में लोगों की सहायता करने वाला होगा। जातक मोक्ष मुक्ति की राह पर अग्रसर होगा। परंतु यदि कुंडली में चंद्रमा कमज़ोर हो तो जातक को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होंगी। जातक को चोट चपेट आदि की समस्याएं बनी रहेंगी। कोई दुर्घटना भी हो सकती है। जातक को वाहन आदि चलाने में सावधानी रखनी चाहिए। जातक के शत्रु बहुत होंगे और जातक अपने शत्रुओं से परेशान रहेगा। जातक को कोर्ट कचहरी आदि से बहुत दूर रहना चाहिए, नहीं तो नुकसान होगा। जातक को प्रॉपर्टी, वाहन आदि खरीदने में परेशानी होगी, अड़चने आएंगी। प्रॉपर्टी, वाहन आदि के चक्कर में जातक के पैसे फंस जाएंगे। जातक को धर्म से जुड़े रहना चाहिए तो जातक को लाभ होगा। मित्रों, आज हमने जाना कि सिंह लग्न के बारहों भाव में केतु किस भाव में बैठेंगे तो क्या फल देंगे। मित्रों, यहाँ से जो केतु का फल बताया गया है, ये केतु का फल केतु की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा में घटेगा। आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपके लिए सहायक होगी। नमस्कार।